नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेर परीचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहधी महतोपून जानकारी को ले करके जिहां दोस्तों पीट को सुबह के समय में साफ करने का बेहतरिन तरीका जो कभी नहीं आप सुने होंगे अपना ये इनको और आप भाइदा उठा सकते हैं यह आज की जानकारी हमारी आप सभी के लिए क्या आप जानते हो कि वर्तमान के समय में जितनी भी परिशानिया यह वं बिमारी हो रही हैं उनमें से 90 प्रतिर्शत सिर्फ हमारे पेट के साफ नहीं रहने के कारण होती हैं मतलब कि आधी से ज्यादा बिमारी का कारण मातर पीट है लेकिन अगर इसी को साफ रखा जाए तो मानों की सभी तकलीफ हैं दूर हो जाएंगे आज के इस दोर में व्यस्त जिवन शेली और खान पान की गलत आदतों के कारण कई लोग पेट से संबंधित किसी न किसी रोग से पिडित होते हैं जैसे पेट में गैस बनना एसीडीटी पेट में दर्द और जलन होना इन सब के अतिरिक्त और एक परिशानी है जिसे कई लोग परिशान रहते हैं वो है पेट सही से साफ ना होना जो कबजिकार रोग कहलाता है सुबह सवेरे अच्छे से पेट साफ होना हिल्दी होने की सबसे ब पदल सा गया है समय की कमी कहें या व्यस्तता हम अपने खान पान का ध्यान नहीं रख पाते हैं जिस वजह से अपच की समस्या होने लगती है हमारा पेट सही ढंग से साफ नहीं हो पाता जो शरीर के लिए बहुत ही हानिकारक होता है इस वजह से जलन या डाकार जैसी समस्य दरसल आज हम आपको पीट साफ करने के घरेलू उपाई बताने जा रहे हैं बता दें कि कुछ ऐसे घरेलू नुश्खे हैं जिनका उपयोग करके आप अपद जैसी समस्या से निजात पा सकते हैं आज आपको हम एक ऐसा तरीका बताने जा रहे हैं जिससे आप अपने पेट को सुबह के समय पूरी तरह से साफ कर सकते हो जिसके फायदे भी काफी चौकाने वाले आपको मिलेंगे गैस की दिकत से छोटकारा किद्नी की समस्या को दूर करना पाचन तंतर मजबूत करना जिहां यह तीन फायदे तो लोगों को समाने बिमारी है जो हमने आपको बताया ल के लिए गुनगणा पानी को पिना होता है आपको और उसके बाद थोड़ी देर हलन चलन करने से पेट एक दम साफ हो जाता है याने कि गरम पानी पीए और इसके बाद थोड़ा टहल लें अलसी के बीज, जी हाँ, अलसी के बीजों में काफी मात्रा में पोशक्ता तो होते हैं, इसलिए रात को सोने से पहले दूद के साथ एक चमच अलसी का सेवन करें, जिससे सुबह पेट साफ हो जाएगा, इसके अतिरिक्त दूद के साथ आउलेखा सेवन करने से भी पेट स्व पेट साफ करने में अरंडी का तेल रामबान है रात को सुने से पहले थोड़ा अरंडी के तेल को एक ग्लास हलके गरम दूद में मिलाकर पीने से अगली सुबह पेटा सानी से साफ हो जाता है निम्बु का रस, शहद और काला नमक सुबह खाली पेट निम्बु का रस एक चमच शहद और थोड़ा काला नमक एक ग्लास गुनगुने पानी में मिलाकर सेवन करने से भी पेट साफ हो जाता है नारियल पानी भी पेट साफ करने में रामबान होता है रोजाना नारियल पानी सुबह खाली पेट पीने से पेट साफ हो जाता है अलसी के बीज एक गलास हलके गरम दूद के साथ रात को सेवन करने से सुबह पीट बड़ी ही आसानी से साफ हो जाता है आउला पाउडर के सेवन से अपच की समस्या को खत्म किया जा सकता है रोज रात को सोने से पहले एक चमच आउला पाउडर का सिवन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाफकारी सावित हो सकता है दोस्तों सोनफ खाने से गैस और पीट में जलन जैसे समस्याओं से निजात मिलता है इसलिए जब कभी भी खाएं खाने के बाद सोनफ अवश्य खाएं कई बार ऐसा होता है कि हम न चाहते हुए भी ज़्यादा खाना खा लेते हैं तो जब कभी भी ऐसा हो छोटी इलाइची चबाले इ वाश्प शील तेल एवं पाचन विकार को दूर करने में सक्षम है इससे आप थोड़ी ही देर में खुद को हलका महसूस करने लगेंगे इलाइची के सेवन से बदहजमी से भी छोटकारा मिलता है लेकिन ध्यान रखें कि गर्भ वहती महिलाएं इलाइची का ज्यादा क्योंकि इससे गर्भ पात होने का खत्रा भी रहता है तो ये थी आज की ये जानकारी जिसके सहरे आप अपने आपको स्वस्थ रख सकते हैं दोस्तों अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बहदी मातो पून जानकारी को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों